सब्सक्राइब करें मेरा चैनल, उसके बाद बेल आइकन पर क्लिक करें, सेलेक्ट करें ऑल, जिसके बाद आपको मिलेगी मेरे सारे नए वीडियो अपडेट्स की नोटिफिकेशन तुरंत। आज की इस वीडियो में करने वाला हूँ कोडक की तरफ से आने वाले एक variable nd filter की अनबॉक्सिंग, रिव्यू और टेस्ट। हर बार की तरह देखेंगे प्रोडक्ट की क्वालिटी कैसी है, बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, बिल्ड क्वालिटी कैसी है और सबसे इंपॉर्टेंट यार परफॉर्मेंस कैसी है। और आपको ये भी बताऊंगा कि nd filter का क्या काम है, किस तरीके से काम करता है, क्या इसका यूज़ है, क्या क्या बेनिफिट्स हैं, सब कुछ इस वीडियो में कवर करूंगा। इसको मैं इसी वीडियो में कंप्लीट टेस्ट भी करने वाला हूं, तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, वीडियो के साथ पूरा बने रहना स्टार्ट से एंड तक। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सारा कुछ आपको दिखा देता हूं, पर उससे पहले आपको बॉक्स भी दिखाना जरूरी है हर बार की तरह। तो कुछ इस तरीके के येलो और ब्लैक कलर के बॉक्स में आता है प्रोडक्ट, देख सकते हैं छोटा सा बॉक्स है और वही क्लासिक डिज़ाइन और कलर कोडक वाला। तो चलिए फटाफट इसे करते हैं अनबॉक्स और देख लेते हैं फटाफट इसकी क्वालिटी और यहाँ पे ग्लास की क्वालिटी कैसी है, सारा कुछ ओपन करने के बाद ही पता चलेगा। So let's go and unbox it. तो चलिए बॉक्स का ओवरव्यू करा देता हूँ। ये है आपके सामने एक छोटा सा बॉक्स, काफ़ी अच्छा सा बॉक्स बनाया है येलो और ब्लैक कलर का। इधर ऊपर की तरफ है कोडक की ब्रांडिंग और यहाँ पे अलग अलग इमेजेस बने हैं, कितने स्टॉप पे कैसा दिखेगा हमारा इमेज। नीचे है Kodak pro series lens filter, variable ND 16 layer 67mm का फिल्टर थ्रेड साइज। बॉक्स के ऊपर यहाँ पे वही सेम चीज प्रिंट है। ओके, बॉक्स के पीछे चलते हैं, यहाँ पे देखिए बहुत सारी चीजें लिखी हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे variable range with 11 stops for ND2 to ND2000, जो कि कुछ ज़्यादा ही दे दिया गया है। और भी बाकी चीज़ें हैं, आप चाहते हैं स्क्रीन को पॉज करके देख सकते हैं। यहाँ पे कंटेंट्स क्या क्या है बॉक्स के अंदर। 1 ND filter for different neutral density, protective case to increase life of the filter. और इधर एक व्हाइट से स्टिकर पे कई सारी चीज़ें लिखी हैं जिसे मैं क्या कोई भी नहीं देख पाएगा शायद। तो ये है मेरे हिसाब से टोटल बॉक्स ओवरव्यू। इधर लेफ्ट और राइट साइड में कुछ ब्रांडिंग वगैरह वही प्रिंट है। और दोस्तों आपको बता दूं हाथ में ठीक ठाक वेट लग रहा है। तो चलिए करते हैं अभी सील को कट और इसे करते हैं ओपन। उठाता हूँ अपनी नाइफ और कर देते हैं कट। ओके, तो अभी वक्त आ गया है इसे ओपन करने का। ओके, तो बॉक्स हो गया है ओपन। अंदर हमें केस दिखाई दे रहा है जिसके अंदर है हमारा nd filter. निकाल लेते हैं बाहर एंड वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का केस लग रहा है। इसके अलावा देख लेते हैं बॉक्स में कुछ है नहीं है। बॉक्स को रखते हैं एक तरफ। तो ये है मेन बॉक्स जिसके अंदर पैक होके आता है हमारा nd filter. ऊपर है कोडक की ब्रांडिंग और इसकी क्वालिटी अच्छी लग रही है। आपको दिखाता हूँ बॉक्स की क्वालिटी। पीछे के साइड आपको दिखाऊँ तो यहाँ पे रफ टाइप का मैट फिनिश वाला टेक्सचर दिया हुआ है। और ये देखिए इसको चारों तरफ से, आगे की तरफ कुछ शाइनी ग्लॉसी ट्रांसपेरेंट है प्लास्टिक की क्वालिटी, ये देख सकते हैं। Okay, thumbs up for case. चलिए अभी कर लेते हैं इसे ओपन फटाफट।
ओह, तो ये हो गया ओपन और जैसा लग रहा है कि मैं कोई ज्वेलरी वगैरह निकाल रहा हूँ। <laughs> ग्लास देख सकते हैं, शाइनी काफ़ी प्रीमियम लग रहा है और ग्लास के ऊपर एक ग्रीन कोटिंग आपको दिख रही होगी। चलिए फटाफट इसे निकालते हैं बाहर। तो चलिए इस nd filter का आपको मैं ओवरव्यू करा देता हूँ। तो ये है Kodak ND filter, shiny piece of glass. Filter के ऊपर यहाँ पे प्रिंट है Kodak Pro Series 67mm variable ND 16 layer और मिनिमम टू मैक्सिमम यहाँ पे प्रिंट करके दिखाया गया है ND2 से लेके 2000। और कुछ इस तरीके से इसे हम रोटेट करके जैसी आपकी नीड है वैसा हम इसे सेट करके यूज कर सकते हैं। और इसे घुमाते देख सकते हैं ग्लास का कलर चेंज हो रहा है ट्रांसपेरेंट टू ब्लैक। यही है variable nd filter का कमाल। ग्लास के ऊपर कोटिंग आप देख सकते हैं ग्रीन और ब्लू कलर की है। कुछ इस डायरेक्शन में मोड़ने पे ये देखिए यहाँ पे ब्लू कलर की भी कोटिंग दिख रही है। थोड़ा सा और पास से दिखाता हूँ आपको ये रिंग किस तरीके से काफ़ी स्मूथली काम करती है। हल्का सा साउंड भी सुनाई दे रहा है इसको घुमाते टाइम, पर सही है, काफ़ी स्मूथ है। जो ऊपर वाली रिंग है जिसे हमें रोटेट करना है उस पर हल्का हल्का टेक्सचर दिया हुआ है, पूरा मेटल बिल्ड है और पेंटिंग जो की गई है वो भी स्ट्रांग और अच्छी लग रही है। इधर के साइड हमें कुछ रिंग सी मिलती है जो कि हमारे लेंस के ऊपर अच्छे से कस जाएगी। तो मेरे हिसाब से ये था इस nd filter का ओवरव्यू, बिल्ड क्वालिटी। अभी चलिए इसे करते हैं फटाफट अपने कैमरे और लेंस के साथ इंस्टॉल। तो इस पेयर के साथ मैं यूज करने वाला हूँ ये nd filter. यहाँ पे लगा है मेरा सिग्मा 16mm f1.4 lens और sony 6400 कैमरा। तो चलिए अभी लेंस हुड को करते हैं रिमूव और लेंस प्रोटेक्टिव केस को भी करते हैं बाहर। इस लेंस का फिल्टर साइज है 67mm और जैसे कि मैंने आपको दिखाया था nd filter भी मैंने 67mm का लिया है। तो चलिए इसे फटाफट निकाल के कर देते हैं इंस्टॉल लेंस के ऊपर, देखते हैं कैसे होता है इंस्टॉल। तो काफ़ी इजीली यहाँ पे लग गया है और बहुत ज़्यादा टाइट करने की ज़रूरत नहीं है। और लगने के बाद कुछ ऐसा बड़ा प्रोफेशनल सा लुक मिलता है। और फ़ायदे nd filter के ये हैं कि इससे अब एक और लेयर आपके लेंस के आगे हो गई, जिससे कि आपका लेंस प्रोटेक्ट रहेगा। डस्ट हो गई या फिर फिंगरप्रिंट हो गया, पहले nd filter को आप टच करेंगे, अंदर आपका लेंस है, तो समझ लो कि एक एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन भी लेंस के आगे लग गई। ओके, चलिए कैमरे को ऑन करके देखते हैं। ये देखिए दिख रही हैं चीज़ें, थोड़ा सा रोटेट करते हैं, देखिए हो गया डार्क। ओके, तो यहाँ पे nd filter हो गया इंस्टॉल लेंस के ऊपर। अभी चलते हैं बाहर आउटडोर तेज सनलाइट में और टेस्ट करते हैं इस nd filter को इस लेंस के साथ और मेरे कैमरा के साथ। जैसे कि अभी मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ अपने मोबाइल फ़ोन से और बहुत तेज सनलाइट है बाहर की तरफ, आप देख सकते हैं।
पर हम इसी तेज सनलाइट में इस nd filter को यूज करने वाले हैं। ओके, टेस्टिंग स्टार्ट करने से पहले मुझे अपने स्क्रीन की ब्राइटनेस फुल पे करनी होगी क्योंकि बाहर कुछ दिख नहीं रहा। यहाँ मैं EVF का भी इस्तेमाल करने वाला हूँ। ओके, अभी जो फुटेज आप देख रहे हैं ये कैमरा और लेंस के साथ आ रहा है और मैंने अभी nd filter को रिमूव कर दिया है। अपर्चर है यहाँ पे वाइड ओपन 1.4 पे, देख सकते हैं कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। और अभी मैक्सिमम अपर्चर मैंने इस लेंस का सेट कर दिया है 16 और हमें अब जाके दृश्य दिखाई दे रहा है, सीन दिखाई दे रहा है। ओके, वापस कर देते हैं इसे 1.4 पे। ये देखिए फिर सब कुछ गायब हो गया, इतनी तेज़ धूप है। तो अभी इंस्टॉल करते हैं nd filter. क्या मैं इस ब्राइट सनलाइट में इस nd filter के जरिए वाइड ओपन अपर्चर यूज कर सकता हूं इस लेंस और कैमरा के साथ? तो यहाँ पे nd filter हो गया इंस्टॉल। अभी इसको रोटेट करके हम सेट करते हैं कि किस स्टॉप पे यहाँ पे इमेज सही दिख रही है और इसकी लिमिट कितनी है। तो कुछ इस पॉइंट पे nd filter सही से काम कर रहा है लगभग, और इससे ज़्यादा डाउन जाता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं nd filter limit को क्रॉस कर चुका है। एक्स मार्क यहाँ पे दिखने लगे हैं और सामने हमारा सन, पावरफुल सन। तो यहाँ पे दिख रहा है सही इमेज। ये है इस nd filter की लिमिट। इससे ज़्यादा लो हम जाएंगे तो एक्स मार्क दिखने लगेगा, जो कि हर variable nd filter में दिखता ही है। और वैसे भी ये एक बजट रेंज का variable nd filter है तो इससे हम बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। चलते हैं दूसरी तरफ। दोस्तों आपको बता दूं ये वीडियो 30 FPS पर रिकॉर्ड हो रहा है। शटर स्पीड 30 फ्रेम की डबल है और ISO यहाँ पे मैंने 100 सेट किया है। अपर्चर 1.4 है जैसे कि मैंने आपको बताया। nd filter का सबसे बड़ा फायदा ये होता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, बैकग्राउंड सेपरेशन अच्छा इसलिए मिल जाता है क्योंकि यहाँ पे जो मेरा अपर्चर है वो 1.4 है और विदाउट nd filter ये काम नहीं हो सकता क्योंकि हमें मैक्स अपर्चर को बढ़ाना पड़ता है और जब हम लेंस के मैक्स अपर्चर पे जाते हैं तो बैकग्राउंड सेपरेशन खत्म हो जाता है। ओके, तो अभी nd filter को मैं कर रहा हूँ रिमूव। ये देखिए पूरा स्क्रीन ओवर एक्सपोज्ड है, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा 1.4 अपर्चर में। और इसे अभी मैंने सेट कर दिया है F13 पे और देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी बैकग्राउंड सेपरेशन नहीं मिल रहा। इमेज तो एक्सपोज हो गई सही से, पर बैकग्राउंड सेपरेशन आपको नहीं मिलेगा। अभी मैंने अपर्चर चेंज किया है F8, थोड़ा सा ओवर एक्सपोज है इमेज, बट थोड़ा बहुत यहाँ पे बैकग्राउंड सेपरेशन आपको देखने को मिल रहा है ऑब्जेक्ट से। तो अच्छा बोके चाहिए तेज सनलाइट में तो आपको nd filter use करना पड़ेगा, यही nd filter का काम। यहाँ पे भी देखें F8 पे ये सेट है। ओके, तो अभी फिर से हम इंस्टॉल करते हैं अपना nd filter. वो रहा सामने हमारा सन और अपर्चर को मैं करता हूँ वाइड ओपन।
f1.4 पे आ गए हैं और ये देखिए अभी बैकग्राउंड सेपरेशन, ब्लर, बोके जो भी है अब आपको देखने को मिलेगा इतने तेज सनलाइट में इस nd filter के जरिए। nd filter के और भी बहुत सारे बेनिफिट हैं, कोई सेपरेट वीडियो बना के आपको बताऊंगा क्योंकि टाइम लगेगा। ओके, नेक्स्ट डे मैंने इसी nd filter को यूज करके ये शॉट लिए हैं और इस दिन धूप ज़्यादा तेज होने के कारण, बहुत ज़्यादा रोशनी होने के कारण nd filter भी अपने लिमिट से ऊपर जा रहा है। तो इस nd filter की एक लिमिट है, उससे ऊपर अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे एक्स मार्क या फिर स्काई में या फिर एक साइड कहीं भी फ्रेम में आपको डॉट सा बड़ा सा दिखता है ब्लैक कलर का। तो यहाँ पे मैं काफ़ी कोशिश कर रहा हूँ सही एक्सपोजर पाने की और अभी हल्का सा अंडर एक्सपोज है। और बात करूँ इस nd filter को इंस्टॉल करने के बाद जो लुक मिल रहा है वो काफ़ी सिनेमैटिक लग रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये एक शॉट मैंने लिया था, सामने गधे कुछ घास फास खा रहे थे बेचारे। तो दोस्तों अभी आप ये शॉट देख रहे हैं f1.8 में और आपको बताऊं मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा इस nd filter के साथ। दोस्तों इसको मैं 2-3 दिन से तेज सनलाइट में अलग अलग सीन पे यूज कर रहा हूं चेक करने के लिए कि इसकी लिमिट क्या है इस nd filter की। तो जो मैंने यहाँ पे नोटिस किया f1.8 100 ISO और 30 फ्रेम FPS पे मैं इसे रिकॉर्ड कर रहा हूँ, शटर स्पीड उसकी डबल है और 1.8 एपर्चर के साथ ये nd filter सही तरीके से इमेज को एक्सपोज कर रहा है, कोई भी एक्स मार्क नहीं दिखाई दे रहा। और अगर इस लेंस का जो वाइड ओपन अपर्चर 1.4 है उसमें हम तेज सनलाइट भी यूज करते हैं और nd filter की लास्ट लिमिट तक जाते हैं तो एक्स मार्क फिर से दिखाई देने लगता है। तो f1.8 के साथ तेज सनलाइट में nd filter सही तरीके से इमेज को एक्सपोज कर रहा है विदाउट एक्स मार्क। मेरे हिसाब से यही स्वीट स्पॉट है इस लेंस के साथ इस nd filter का। स्टॉप्स की बात करें इस nd filter में तो 5 to 7 इससे ऊपर आप नहीं जा सकते, उसके बाद आपको वही यू शेप का दिखने लगेगा बड़ा सा डॉट या फिर एक्स मार्क। दोस्तों कुछ ज़रूरी चीज़ें आपको बता दूं जिनमें से आपको बताऊं variable nd filter अगर आप बड़े ब्रांड में जाते हैं तो उनकी प्राइसिंग काफ़ी ज़्यादा हाई होती है। जैसे कि मैंने इस कोडक के nd filter का आज रिव्यू किया, ये एक बजट रेंज का variable nd filter है और इस प्राइस रेंज के हिसाब से जो कि 2800 से 3200, 3300, 3400 तक का इसका हर साइज का आपको nd filter मिल जाएगा कोडक का। इस प्राइस रेंज में 5 to 7 stop nd filter जो इसके साथ आपको मिल रहा है वो काफी अच्छा है। कलर और बिल्ड क्वालिटी भी यहाँ पे काफी अच्छी मिल जाती है। दोस्तों आपको बता दूं इस nd filter का यूज करके मैंने कुछ फोटो सैंपल यहाँ पे नहीं डाले क्योंकि मेरा काम वीडियो का है ज़्यादातर और मैं इसे यूज करने वाला हूँ आउटडोर वीडियो शूटिंग के लिए ही, इसीलिए मैंने यहाँ पे कुछ ज़्यादा फोटोज़ वगैरह नहीं लिए। फोटो वाले फील्ड में भी nd filter का बहुत ज़्यादा यूज होता है, बहुत ज़्यादा कमाल के शॉट आप ले सकते हो nd filter का यूज करके। डे टाइम में खासकर आप nd filter को यूज करके अपनी शटर स्पीड को बहुत ज़्यादा लोएस्ट कर सकते हो, और जो मोशन ब्लर वाले कुछ शॉट होते हैं वो आप ले सकते हो। कभी किसी दिन एक सेपरेट वीडियो में वो भी आपको दिखा दूंगा। तो दोस्तों ये था मेरा रिव्यू इस nd filter के साथ साथ आपको पसंद आया होगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। कोई भी क्वेश्चन है, कुछ भी पूछना है nd filter से रिलेटेड या फिर मेरे चैनल से रिलेटेड, कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही साथ अगर मुझसे लाइव चैट करना चाहते हैं, पर्सनल चैट करना चाहते हैं, तो यहाँ आप कोने पे शो हो रहा है मेरा इंस्टाग्राम का आईडी, वहाँ पे जाके फॉलो करके आप डायरेक्ट मुझे मैसेज कर सकते हैं। और हाँ, अगर इस nd filter को या फिर और भी कुछ ब्रांड के nd filter मैं नीचे रिकमेंड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे जाके आप डायरेक्ट प्राइस चेक कर सकते हैं या फिर खरीद सकते हैं। तो बस यही था सारा कुछ इस वीडियो में। चलता हूँ, फिर मिलूंगा किसी दिन किसी और वीडियो में। तब तक के लिए आपको रखना अपना ख्याल। See you again, bye bye.